The Chronicles of the Narnia, Book 5, The Voyage of the Dawn Treader, Chapter 16, The Very End of the World. Drinian, Lucy और एडमंड के अलावा सिर्फ रिपिचिप ही वो था जिसने उन पानी वाले लोगों को देखा था और उन्हें देखते ही वो उनसे भिड़ने के लिए पानी में कूद पड़ा था। वो तो उसकी समुद्र में मीठे पानी की खोज ने उसे वापस डॉन ट्रेडर पे आने पर मजबूर कर दिया, वरना वो जरूर उन पानी वाले लोगों को लड़ाई की चुनौती दे के आ जाता। जहाज पे आने के बाद ड्रिनियन ने उससे कहा कि इन पानी वाले लोगों के बारे में उसे किसी को कुछ नहीं कहना, और वैसे भी वो लोग अब समुद्र के ऐसे हिस्से पर हैं जिसके नीचे कोई जीव जंतु नहीं रहता। थोड़ा आगे जाने के बाद तकरीबन दोपहर के समय लूसी को समुद्र में एक मछलियों का झुंड दिखा जो कि एक ही दिशा में तैर रही थी और साथ ही में समुद्री घास भी खा रही थी। उस मछलियों के झुंड के पीछे लूसी को एक समुद्री लड़की भी दिखी जो कि लूसी की ही उम्र की थी। उस लड़की को देख के लूसी ने सोचा कि ये लड़की पक्का एक ग्वालिन होगी जो इन मछलियों को समुद्री घास चरवा रही होगी। लूसी ने पानी की तरफ झुक के उस समुद्री लड़की को देखा और उस लड़की ने पानी की सतह के पास आके लूसी को देखा और कुछ ही पलों बाद डॉन ट्रेडर इतना आगे बढ़ गया कि लूसी को वो लड़की दिखनी ही बंद हो गई। उस लड़की को देख के लूसी को बहुत अच्छा लगा क्योंकि वो लड़की पहले दिखी शिकारी टोली जैसी नहीं थी, बल्कि उसका चेहरा शांत था और वो लूसी को यकीन था कि उस लड़की को भी लूसी को देखकर अच्छा लगा है। आने वाले कुछ दिनों में समुद्र और भी शांत होता गया और डॉन ट्रेडर मक्खन की तरह ईस्ट की तरफ उस पानी पर तैरता रहा। हर दिन रोशनी और बढ़ती रही और क्रू के सारे लोग उसे झेल पा रहे थे। उन लोगों ने खाना और सोना बिल्कुल बंद कर दिया क्योंकि उनका मन ही नहीं किया, पर उन लोगों ने समुद्र से निकाल के उस पानी को जरूर पिया जो कि वाइन से भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग था और आम पानी से ज्यादा गीला था। जैसे जैसे वो लोग आगे बढ़ते गए वैसे वैसे उन्होंने बोलना भी उतना ही कम कर दिया। एक दिन कैस्पियन ने ड्रिनियन से कहा कि तुम्हें सामने क्या दिख रहा है, और ड्रिनियन ने कहा सफेदी, सिर्फ और सिर्फ सफेदी, चारों दिशाओं में सफेद सा कुछ। जिस पर कैस्पियन कहता है कि मुझे भी वही दिख रहा है। ड्रिनियन कहता है कि हो सकता है कि वो बर्फ हो, जिसके साथ वो ये भी कहता है कि हमें लंगर गिरा के अपनी गति कम करनी चाहिए क्योंकि वो जो कुछ भी है सामने इस गति में अगर हम उससे टकराए तो अच्छा नहीं होगा। और क्रू के लोग वही करते हैं जो ड्रिनियन कहता है। डॉन ट्रेडर जब उस सफेद चीज के बिल्कुल पास पहुंच जाता है तो ड्रिनियन जहाज को साउथ की ओर मोड़ लेता है ताकि उस सफेद चीज से टकराने की जगह उसके बगल में चलते रहें। उस सफेद चीज के बगल में चलते हुए भी उनमें से किसी को ये समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या चीज है। राइनल्फ ने कुछ नावें पानी में उतरवाई और वो नावें उस सफेद चीज के अंदर जाके दिखनी बंद हो गई। थोड़ी देर बाद उन नावों के अंदर के लोगों की आवाजें आई, जिसके बाद वो नावें उस सफेद चीज से बाहर आ गई और उन लोगों के साथ क्या हुआ ये देखने के लिए हर कोई डॉन ट्रेडर के छज्जे पर जमा हो गया। वो नावें जो सफेद चीज में से आई थी उनके अंदर भी वो सफेद चीज भरी हुई थी और सबने अपने कान साफ भी किए ये सुनने के बाद कि वो सफेद चीज लिलीज थे, लिली के फूल। कैस्पियन ने ये सुन के कहा कि वो हमारे यहाँ जो लिली के फूल होते हैं ये वो नहीं होंगे, पर राइनल्फ कहता है कि उसका तो नहीं पता पर ये दिख बिल्कुल वैसे ही रहे हैं। जिसके बाद थोड़ी देर चर्चा करने के बाद डॉन ट्रेडर को उस लिली लेक के बीच से होकर ईस्ट की ओर ले जाया जाता है। लिली लेक का एक दूसरा नाम सिल्वर सी भी उन लोगों ने बाद में इस्तेमाल किया जो कि ज्यादा फेमस हो गया और लोग उस जगह को वही बुलाने लगे। लिली लेक से होते हुए जब डॉन ट्रेडर आगे बढ़ रहा था तो लिलीज के बीच एक रास्ता सा खुल गया और लिलीज के बीच उस रास्ते का पानी एक हरे कांच जैसा चमक रहा था। सिल्वर सी से होते हुए डॉन ट्रेडर ईस्ट की ओर बढ़ता रहा और वहां एक ऐसी खुशबू लूसी को महसूस हुई जो बहुत मीठी थी और उसे बहुत कुछ करने का मन भी करवा रही थी। उस खुशबू को सूंघ के उसे ऐसा मन कर रहा था कि वो पहाड़ चढ़ जाए या हाथी से कुश्ती लड़ ले। जैसे जैसे डॉन ट्रेडर आगे बढ़ता रहा वैसे वैसे पानी की गहराई घटती रही और एक ऐसा समय भी आया जहां जहाज के क्रू को चप्पू से जहाज को चलाना पड़ा और आखिरकार डॉन ट्रेडर एक ऐसी जगह पहुंच गया जहां चप्पू भी कुछ काम नहीं आ रहे थे। वहां जहाज रुका और कैस्पियन ने सबको बुलाया और कहा कि हमारा मिशन पूरा हुआ, सातों लॉर्ड्स के बारे में अब हमें जानकारी है और रिपिचिप ने जैसा वादा किया है वो दुनिया के अंत तक जाके कभी वापस नहीं आएगा। मैं रिपिचिप के साथ दुनिया का अंत देखने जाऊंगा और रिपिचिप वहीं रुकेगा और मैं यहाँ वापस आऊंगा। मैं लॉर्ड ड्रिनियन को इस जहाज की कमान संभालता हूँ और इजाजत देता हूँ कि वो पूरी गति से जहाज को वेस्ट में नार्निया की ओर ले जाएं, बिना डेथ वाटर आइलैंड पे रुके। मैं ट्रम्पकिन के लिए आदेश जारी करता हूँ कि इन सब क्रू मेंबर्स को मेरा वादा किया इनाम दिया जाए। मैं ट्रफल हंटर, मास्टर कॉर्नेलियस और बैजर के लिए हुक्म जारी करता हूँ कि अगर मैं दुनिया के अंत से वापस ना आऊँ तो नार्निया के लिए एक नया राजा वो लोग चुन लें। ये सुनकर हर कोई एक दूसरे की शक्लें देखने लग जाता है और हर कोई अपने ढंग में कैस्पियन को दुनिया के अंत तक ऐसे जाने को मना करता है। ड्रिनियन कहता है कि आप ऐसा नहीं कर सकते, जिस पर कैस्पियन कहता है कि नहीं कर सकता, पर जितना मुझे याद है मैं तुम्हारा राजा हूँ। एडमंड टोकते हुए कहता है कि नहीं, तुम मेरे राजा नहीं हो और जो तुम करना चाहते हो वो नहीं कर सकते, इसे अपने लोगों को अकेला छोड़ना कहते हैं। जिस पर कैस्पियन के चेहरे पे गुस्सा साफ दिखने लग जाता है और वो कहता है कि फिर से नहीं कर सकता। तभी रिपिचिप अपना सर झुकाए कहता है कि महाराज, हम सब आपके ही दास हैं, पर आप नार्निया के राजा हैं और अगर आप वापस ना आए तो अनर्थ हो जाएगा और आपको ऐसा कदम उठाने के लिए हम में से कोई नहीं मानेगा, चाहे हमें बल का ही इस्तेमाल क्यों ना करना पड़े। आपकी जान की कीमत बहुत ज्यादा है, आप कोई आम इंसान नहीं है जो कि जी भर के रोमांच की तलाश में कुछ भी कर सकता है। आप पर लोगों की, जानवरों की और सभी जीव जंतुओं की जिम्मेदारी है। तभी एडमंड कैस्पियन को किसी किताब का उदाहरण देता है, जिससे गुस्सा के कैस्पियन अपना हाथ अपनी तलवार के हत्थे पे फेरने लगता है, जिसे देख के लूसी कहती है कि आपने रमंडू की बेटी को भी तो वादा किया है कि आप वापस आएंगे, जिसे सुन के कैस्पियन कहता है कि हाँ वो भी है, और कहता है कि ठीक है, जैसा तुम सब चाहो, नाव ऊपर खींच लो, ये रोमांच यहीं खत्म। जिस पर रिपिचिप कहता है कि नहीं महाराज, मेरे लिए अभी रोमांच खत्म नहीं हुआ है। जिस पर कैस्पियन कहता है कि कोई इस चूहे को चुप कराओ। जिस पर रिपिचिप कहता है कि महाराज, आपने वादा किया था कि आप बोलने वाले जानवरों को इंसानों जितनी इज्जत देंगे। जिस पर कैस्पियन कहता है कि हाँ, वादा किया था बोलने वाले जानवरों को इज्जत देने का, उस जानवर को इज्जत देने का नहीं जो बोलता ही रहता है। जिसके बाद वो हाथ में पकड़ी सीढ़ी पटक देता है, गुस्से में अपने कैबिन में चला जाता है और कैबिन का दरवाजा जोर से पटकता है। थोड़ी देर बाद जब सब उसके कैबिन में जाते हैं तो वहां कुछ अलग ही मंजर पाते हैं। कैस्पियन रो रहा था। वो उन्हें बताता है कि ये बहुत जल्दी है, बिल्कुल सही नहीं है, और बताता है कि उसके कैबिन में लगे असलन की तस्वीर द्वारा असलन ने उससे कहा है कि रिपिचिप, लूसी, एडमंड और यूस्टस सब मुझसे अलग हो रहे हैं और मुझे अकेले ही नार्निया जाना होगा। ये सब बताते हुए कैस्पियन के आंसू रुक ही नहीं पाते और लूसी उसे प्यार से कहती है कि ये तो तुम्हें पता ही था कि हम लोग वापस अपनी दुनिया में जाएंगे और वैसे भी रमंडू के टापू पे जाके तुम्हें अच्छा लगेगा। जिसपे कैस्पियन कहता है कि उसे पता था पर ये बहुत ही जल्दी है। दोपहर बाद दो बजे के करीब नाइट रिपिचिप अपनी कॉरिकल में सवार होके अनंत लिलीज से भरे समुद्र में निकल पड़ता है दुनिया के अंत की ओर, और डॉन ट्रेडर अपने सारे झंडे फहरा देता है रिपिचिप को एक आखिरी अलविदा करते हुए। लूसी की आंखों से भी कुछ आंसू टपकते हैं पर उस जादुई पानी और खुशबू की वजह से वो ज्यादा कुछ महसूस नहीं कर पा रही थी। लूसी, रिपिचिप, एडमंड और यूस्टस एक नाव में बैठ के उस लिलीज से भरे पानी में एक दिन तक बहाव के सहारे ईस्ट की तरफ चलते रहते हैं, जिसके अंत में आती है एक दीवार। और अगली सुबह उन्होंने सूर्यास्त के समय जो देखा उसे बयान करना तो नामुमकिन काम है। उन्होंने उस दीवार के पास देखे बड़े बड़े पहाड़ जिनकी चोटियां इतनी ऊंची रही होंगी कि उन्हें दिखी ही नहीं। वो इतने ज्यादा ऊंचे थे कि उनके माप का अंदाजा लगाना भी बेवकूफी थी और देखने से यही लग रहा था कि वो पहाड़ दुनिया से बाहर ही हैं। वो जो पहाड़ उन लोगों को दिख रहे थे वो पेड़ पौधों और झरनों से भरे हुए थे और उन सबको यकीन था कि वो असलन का ही देश है जहाँ ये पहाड़ हैं। वहाँ पहुँच के रिपिचिप सबसे कहता है कि अब यहाँ से मुझे अकेले ही आगे जाना है। इस बार उसमें से किसी ने भी उसे रोकने की कोशिश नहीं की। उन्होंने उसकी कॉरिकल में बैठने में मदद की और लूसी ने वो किया जो वो हमेशा से करना चाहती थी, उसने उसे गले से लगा लिया। रिपिचिप ने उन सब के लिए उदास होने की कोशिश भी की पर असल में उसके मन में तो लड्डू फूट रहे थे।
रिपिचिप उस हरे कांच जैसे चमकते पानी पे सवार होके असलन के देश की ओर निकल पड़ा और कुछ का तो ये मानना है कि वो आज भी वहीं जिंदा है। रिपिचिप के जाने के बाद वो तीनों पानी में उतरकर उस दीवार की ओर चल दिए। वो पानी इतना छिछला था कि बहुत जल्द वो लोग रेत पर पहुंच गए और रेत से होते होते घास पर। वो घास का मैदान इतना ज्यादा सपाट था कि ऐसा लग रहा था कि मानो आसमान घास से मिल रहा हो उसके अंत में। उन्होंने आगे बढ़कर देखा और वो नीली दिखने वाली दीवार जिसके आर पार देखना मुमकिन था वो घास से मिल रही थी। वो लोग उस मिलन की ओर जाते हैं पर उनके सामने उन्होंने एक भेड़ के बच्चे को देखा। उस भेड़ के बच्चे ने कहा कि आओ चलो कुछ खाते हैं। उनके सामने एक आग जल रही थी और उस पर मछली सिक रही थी। उन सब ने वहाँ मछलियाँ खाई क्योंकि अब कई दिनों बाद उन्हें भूख लगाई थी। लूसी ने उस भेड़ के बच्चे से पूछा कि असलन के देश जाने का क्या यही रास्ता है, जिस पे मेमने ने कहा कि तुम्हारे लिए नहीं। लूसी ने पूछा कि क्या हमारी दुनिया से असलन के देश का कोई रास्ता है, जिस पर मेमने ने कहा कि मेरे देश का रास्ता हर जगह से है। जिसके बाद उस मेमने का सफेद फर सुनहरा होता गया और वो मेमना एक शेर बन गया क्योंकि वो खुद असलन था।
असलन बताता है कि मैं सिर्फ ये बताऊंगा तुम्हें कि मेरे देश का रास्ता एक नदी पार करके आता है, पर चिंता मत करो, मैं वो पुल खुद ही बनाऊंगा जिससे तुम उस पार जा सको। ये सब कहने के बाद असलन उन सब से कहता है कि अब वो उन्हें उनकी दुनिया में भेज रहा है। इस पे लूसी कहती है कि अगली बार हमें नार्निया और जल्दी बुलाना, जिस पे असलन कहता है कि तुम दोनों अब नार्निया नहीं आओगे, तुम दोनों अब बहुत बड़े हो चुके हो। लूसी कहती है कि पर हम तुम्हें मिले बिना कैसे रहेंगे, जिस पर असलन कहता है कि मैं तुम्हें वहां भी मिलूंगा। जिस पर एडमंड पूछता है कि क्या आप हमारी दुनिया में भी हैं, जिस पर असलन कहता है कि हाँ, पर वहाँ मेरा कोई और नाम है। मैं तुम्हें यहाँ लाया था ताकि तुम कुछ समय मुझे जान पाओ और फिर अपनी दुनिया में मुझे याद करो और समझो। अब तुम दोनों को अपनी दुनिया से गहरा रिश्ता बनाना होगा। इस पर लूसी पूछती है कि क्या यूस्टस यहाँ वापस आएगा, जिस पर असलन कहता है कि इसके बारे में तुम्हें जानने की जरूरत नहीं है। जिसके बाद हवा में एक रास्ते से होते हुए वो लोग अपनी दुनिया में पहुंच जाते हैं। कैस्पियन और उसका क्रू सही सलामत नार्निया पहुंच गया और कैस्पियन ने रवंडू की बेटी से शादी भी की, जो कि महान राजाओं की माँ और दादी बनी। इस दुनिया में हर किसी ने यूस्टस की बहुत तारीफ करी कि वो सुधर गया है, सिवाय उसकी माँ आंट एल्बर्टा ने, जिनका कहना ये था कि उन पेवेंसी भाई बहनों ने उसे बिगाड़ दिया है। दी एंड, और should I say to be continued.